तो इस तरीके से अगर आप गोभी के पराठे बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया बनेंगे आपके गोभी के पराठे अब बच्चों के टिफिन में आप दीजिए इस तरीके से बनाके तो बच्चे टिफिन भी पूरा साफ कर जाएंगे तो चलिए देद ना करते हुए मैं आ एक गाजर ले लिया है मैंने गाजर को अच्छे से मैं छील लूँगी और इसे कद्दू कस कर लूँगे फ्रेंट्स देख लो मैंने साफ कर लिया है और गोपी को और गाजर को दोनों को ही हम कद्दू कस करेंगे तो एक कली तोड़कर गोबी की और इस तरीके से हम कद्दू कस कर लेंगे फ्रेंट तो इन दोनों को मैंने कद्दू कस कर लिया है और मैंन ले लिया आए एकक्तै प्याज बारेक कट हुआ और हरी मिर्च इसमें डाल रही हूँ मैं citizen oil और इसमें डालूझे में half ऍटेबल इस्पूर जीरा और इसमें डाल रही हूँ खरी मिर्च इन सबको हम हम घुनेंगी अच्छी तरीके से और इसमें डालूंगी अब मैं बारीक कटिवी प्याज एक बड़ा साइस का प्याज मैंने काट रखा था फ्रेंट्स इसे अच्छे से हम कलर्स चेंज होने तक भूनेंगे तो इसी स्टेज पे अब मैं डाल रही हूँ गाजर जो मैंने कद्दू कस कर रखा था तो देख लिए फ्रेंट्स अच्छे तरीके से हमें चला लेना है फ्रेंट्स इस तरीके से अगर बनाएंगे गोबी के पराठे गाजर और गोबी दोन मिक्स करके बहुत ही अच्छा बनेगा इसी स्टेज पे मैं डाल रही हूँ कद्दू कस क्या हुआ गोबी इस अच्छे तरीके से हमें चला लेना है फ्रेंट्स अब मैं डालूंगे इसमें मसाले इसमें डाल रही हूँ में अब हाफ टेबल इस्पून नमक स्वाथ के नु कद्दE कापत देख लो इस तरीके से तयार हो चुका है अब मैं डाल तरूँ हाफ टेबल स्पूट गरम मसाला अब यह अब हमारा बिल्कुल तयार हो चुका है इसमें यौपर ऋपर से डाल देंगे धनिया के पत्ते अभी हमारा स्टफिंग विल्कुल अंदर से तयार है तो चलिए फ्रेंड्स ग्यास का फ्लेम मैंने ओफ कर दिया है इसे मैं निकाल लेती हु बाउल में तो देख लिजे फ्रेंड्स विल्कुल रेडि हो चुका है अब मैंने ले लिया है आठा और इसमें डाल रही हुँ थो थोड़ा थोड़ा पानी आइट करके अच्छे तरीके से नहीं जादा गीला और नहीं जादा टाइट नॉर्मल डॉत तैयार करेंगे फ्रैंट्स तो देख लिजी हमारा बिल्कुल डो तैयार हो चुका है इसे मैं करीब पांच मिट के लिए रेस्ट पर रख देती हूं तो फ्रैंट्स डो एकदम तैयार हो चुता है अब इसकी लोई लेंगे और एक एक करके हम इसमें स्टाफिंग भरेंगे चलिए इसके एक अच्छी सी लोई तैयार कर लेते हैं तो फ्रेंट्स अब इसे मैं बेल लूँगी पलोथन लगा कर चलिए एक रोटी जैसा मैं बेल लेती हूँ अब इसमें मैं रखूंगे थोड़ा सा धनिया अच्छा से फैला लेंगे धनिया को तो फ्रेंट्स अभी इतना मैंने बेल लिया है अब इस पर अच्छे से स्टफिंग को रखेंगे बहुत जादा पतला नहीं बेलना है बिल्कुल नॉर्मल बेलना है तो अभी स्टफिंग को रख लेते हैं अब इसको एक प्रेंगल शेप दे देंगे इस तरीके से चारों तरफ फैला लेंगे तो ट्रेंगल शेप मैंने दे दिया है इसको साइट साइट से फोल्ड कर लेती हूं मैं समोसे जैसा आकार मैंने दे दिया इससे नीचे से भी इस तरीके से फोल्ड कर लेंगे ताकि हमारा पराठा बिखरे नहीं अब इसे बेल लेते हैं अराम अराम से तो इस तरीके से हम बेल लेंगे तो देख लिए अभी ये सिकने के लिए तयार हो चुका है ये हमारा परफेक्ट बिल चुका है तो अभी मैंने बठा दिया तवा तवा गर्म हो चुका है इसमें डाल तरी पराठे इस अच्छे तरीके से सेखेंगे जैसे नॉर्मली हम पराठे सेखते हैं वैसे ही सेखेंगे तो शारू तरफ ओयल मैंने ग्रीज कर लिया है इस तरीके से पका देंगे इस तरीके से मैं और भी पराठे तयार कर लूँगी इस तरीके से अगर आप बच्चों को भी खिलाएंगे तो बच्चों को भी बहुत पसंद आएगा और हेल्दी भी है आटे का है और गोगी गाजर फूट्स है इसमें विजरेबल से बहुत ही जादा बढ़िया है खाने हमोगी बहुत जाधा अच्छा है तो इस तरीके से अपने बच्चो को दीजिए ट्यूप्न में और बच्चे बहुत ही पसंद से खाएंगे एक बार आप इस तरीके से बना कर देखिए प्राठे बहुत ही अच्छे लगने वाले आपको तो फ्रेंट्स इस तरीके से हम एक करके सेख लेंगे तो हमारा अच्छे तरीके सीख चुका है मैं इसे भी निकाल देती हूँ प्लेट में फ्रेंट्स तो आप देख लो इस तरीके से मैंने पराठे सेख लिया तो आप खुद देख लो बहुत ही अच्छा लग रहा है इसे आप चटनी से खाईए या सौस से खाईए या किसी के भी साथ खाईए बहुत ही बढ़िया लगेगा तो मैं आपको इसके अंदर के स्टफिंग दिखा देती हूं देख लो है ना बहुत मज़ेदार अगर इस तरीके से बनाते हैं तो बहुत ही बढ़िया बनेगा अगर आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगई हो तो प्लीज मेरे वीडियो को एक लाइक किजिए और नए हैं तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब किजिए थैंक यू